तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को Indian Navy के लिए बनाए जाने वाले anti submarine warfare shallow water craft के बारे में बताऊंगा, जिसके बारे में हाल ही में ही न्यूज आया था कि 6 अगस्त के दिन नेवी के वाइस चीफ के प्रेजेंट में Garden Reach ship building and engineering के तरफ से Indian Navy के लिए बनाए जाने वाले anti submarine warfare shallow water craft के पहले जहाज के की लेइंग सेरेमनी को आयोजित किया गया था, जबकि इसी जहाज के स्टील कटिंग सेरेमनी पिछले साल दिसंबर महीने में शुरू हुआ था। इवन दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं, दिसंबर महीने में टोटल दो शिपयार्ड में दो जहाजों के स्टील कटिंग सेरेमनी को आयोजित किया गया था। पर इसमें सबसे बड़ा सवाल यह है कि Indian Navy के लिए Garden Reach Ship Building की तरफ से जिन जहाजों का निर्माण किया जा रहा है वो कितना ताकतवर है और Indian Navy को कैसे मदद करेगा। तो दोस्तों, ये जो anti submarine warfare shallow water craft है, ये असल में कॉर्वेट कैटेगरी के जहाज है, जिसे इंडिया के Cochin Shipyard लिमिटेड और Garden Reach ship building and engineering के तरफ से निर्माण किया जा रहा है। बेसिकली ये एंटी सबमरीन वॉरफेयर के लिए इस्तेमाल होगा और Indian Navy में अभय क्लास के एग्जिस्टिंग कॉर्वेट है उसे रिप्लेस करेगा। फिलहाल अभय क्लास के टोटल चार जहाज में से एक जहाज ऑलरेडी रिटायर्ड हो चुका है और तीन जहाज Indian Navy में सर्विस में है और इन जहाजों को रिप्लेस करने के लिए टोटल 16 जहाजों का निर्माण किया जा रहा है। दोस्तों, अभय क्लास के इन जहाजों को 1989 से लेकर 1991 के दरमियान Indian Navy में सर्विस में लाया गया था और इसका रिप्लेसमेंट प्रोजेक्ट को लेके दिसंबर 2013 में Defence Acquisition Council, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आता है, उसके द्वारा अप्रूवल दिया गया था। अप्रूवल के तहत जिन 16 Shallow Water Craft का निर्माण किया जाएगा उसका लागत करीबन 13,440 करोड़ रुपया है, मतलब करीब करीब 1.9 बिलियन डॉलर। प्रोजेक्ट के तहत June 2014 में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के तरफ से buy and make in India initiative के तहत tender जारी किया गया, जिनमें प्राइवेट और गवर्नमेंट ओन शिपयार्डों को शामिल किया गया था। इन शिपयार्डों में Cochin Shipyard लिमिटेड और Garden Reach ship building and engineering के अलावा private company L N T, ABG shipyard, Pipavav shipyard जैसे कंपनी के साथ साथ government own Goa shipyard limited भी शामिल था। दोस्तों, प्रोजेक्ट के तहत जिन जहाजों का निर्माण करना है वो टॉर्पेडो, रॉकेट और दो 12.7 मिलीमीटर के मशीन गन जो कि रिमोट वेपन स्टेशन में फिटेड होगा उसे तैनात किया जाएगा और जहाजों को ऐसे डिजाइन किया जाएगा कि ये शैलो वाटर में, मतलब कम गहराई वाले पानी में दुश्मन के सबमरीनों को ढूंढ के उसे तबाह कर सके। इवन सबमरीनों के डिजाइन ऐसा होना चाहिए कि इसे ऑपरेट करने के लिए सात ऑफिसर और करीब करीब पचास सेलरों का आवश्यकता पड़े। जहाजों को लेके फिर अक्टूबर 2017 में नेक्स्ट डेवलपमेंट हुआ, जहां पे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा Cochin Shipyard लिमिटेड और Garden Reach ship building and engineering को एल वन और एल टू बीडर के रूप में घोषित किया गया और दोनों ही शिपयार्ड को आठ आठ ऐसे जहाजों को निर्माण करने का अनुमति दिया गया। 29 अप्रैल 2019 के दिन मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस और Garden Reach and ship building के बीच में 6,311 करोड़ रुपया मतलब 880 मिलियन डॉलर के लागत से आठ जहाजों को निर्माण करने का समझौते के ऊपर हस्ताक्षर हुआ, जबकि इस समझौते के तहत कंपनी के द्वारा 2022 से 2026 के दरमियान इन जहाजों का डिलीवरी किया जाना है, जबकि इसके एक दिन बाद मतलब 30 अप्रैल 2019 के दिन मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस और Cochin Shipyard लिमिटेड के अंदर भी सेम तरीके के समझौते के ऊपर हस्ताक्षर हुआ, जिसमें Cochin Shipyard लिमिटेड को आठ जहाज निर्माण करने का कॉन्ट्रैक्ट दिया गया। और दोस्तों, जहाजों के कंस्ट्रक्शन के प्रोसेस को अगर देखा जाए तो इसमें सबसे मेजर डेवलपमेंट पिछले साल एक दिसंबर के दिन हुआ, जब पहले जहाज के steel cutting ceremony Kochi shipyard limited में शुरू हुआ, जहां पे यार्ड नंबर 523 में ये जहाजों के कंस्ट्रक्शन के लिए स्टील कटिंग किया गया। जबकि उसी महीने के आखिरी दिन मतलब 31 दिसंबर 2020 के दिन इस क्लास के दूसरे जहाज और Garden Reach Ship Building की तरफ से निर्माण किए जाने वाले जहाजों का पहला जहाज का स्टील कटिंग सेरेमनी हुआ। और दोस्तों, हाल ही में जिस जहाज को कील लेइंग सेरेमनी का आयोजन किया गया था वो असल में Garden Reach Ship Building में ही 31 दिसंबर के दिन आयोजित स्टील कटिंग सेरेमनी वाला जहाज ही है। दोस्तों, ये तो था जहाज के कंस्ट्रक्शन के और ऑर्डर के इतिहास। अब चलिए जानते हैं इन जहाजों के क्षमता के बारे में। तो दोस्तों, पहले ही मैं आप लोगों को जहाज के टोटल प्रोजेक्ट के कीमत के बारे में बता चुका हूँ और इस हिसाब से जो हर एक जहाज है उसका कीमत करीब करीब 110 मिलियन डॉलर के आसपास होगा। टोटल जो 16 जहाजों को निर्माण किया जाएगा उनमें चार जहाजों का कंस्ट्रक्शन ऑलरेडी शुरू हो चुका है। रिपोर्टों के मुताबिक ये जो जहाज है इसका वजन 900 टन के आसपास होगा, जबकि इसका जो आकार है मतलब इसका लंबाई करीब करीब 78 मीटर मतलब 256 फीट, चौड़ाई करीबन 10.2 मीटर मतलब 33 फीट और ड्रॉट करीबन 2.7 मीटर मतलब 8.9 फीट के आसपास है। जहाज की रफ्तार कम से कम 25 नॉट मतलब 46 किलोमीटर पर आवर या उससे अधिक होगा और इसका रेंज कम से कम 1800 नॉटिकल माइल मतलब 3300 किलोमीटर के आसपास होगा। दोस्तों, फिलहाल जहाज के हथियारों के बारे में ज्यादा कुछ जानकारी पब्लिकली अवेलेबल नहीं किया गया है और न ही जहाज के सेंसर्स और इक्विपमेंटों के बारे में जानकारी दिया गया है। पर खबर यह भी है कि इन जहाजों के सक्सेसर के रूप में इंडिया के द्वारा और एक प्रोजेक्ट को भी आगे बढ़ाया जा रहा है, जिसे Next Generation Missile Vessel या फिर इंडिया के एंटी सरफेस वॉरफेयर कॉर्वेट का नाम दिया जा रहा है। रिपोर्टों के मुताबिक anti submarine warfare shallow water craft के बाद ये कॉर्वेट कैटेगरी के और एक महत्वपूर्ण जहाज होने जा रहा है और ये Indian Navy के Next Generation Missile Vessel के रूप में इस्तेमाल होगा और संभावित Indian Navy ऐसे छह मिसाइल कॉर्वेटों को अपने बेड़े में शामिल करेगा। इन जहाजों में हथियारों का क्षमता anti submarine warfare shallow water craft के तुलना में काफी अधिक होगा और रिपोर्टों के मुताबिक इसमें एंटी शिप और लैंड अटैक मिसाइल जैसे कि ब्रह्मोस और निर्भय का इस्तेमाल किया जाएगा। इसके अलावा ये स्टेल्थ फीचर में भी anti submarine warfare shallow water craft के तुलना में अधिक आधुनिक होगा, मतलब इसमें रडार क्रॉस सेक्शन, इंफ्रारेड और एकॉस्टिक सिग्नेचर के अलावा मैग्नेटिक सिग्नेचर भी काफी हद तक कम किया जाएगा ताकि दुश्मन के रडारों के द्वारा, सोनारों के द्वारा और अन्य इक्विपमेंटों के द्वारा इन जहाजों को इतना आसानी से डिटेक्ट ना किया जा सके। दोस्तों, 2015 में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा ऐसे जहाजों को लेकर रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन जारी किया गया था, जो कि anti submarine warfare shallow water craft के जैसे ही under buy Indian and make Indian category में ही निर्माण किया जाएगा। दोस्तों, जहाजों के रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन में यह भी जानकारी दिया गया कि जिन कंपनियों के द्वारा इसमें रेस्पॉन्ड किया जाएगा उन्हें कम से कम क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया को पूरा करना होगा, जिनमें सबसे महत्वपूर्ण क्राइटेरिया ये है कंपनी को ऑलरेडी इस तरीके के जहाज़ के निर्माण का एक्सपीरियंस होना चाहिए। मतलब कंपनी द्वारा ऑलरेडी ऐसे जहाज़ या फिर इस कैटेगरी के और इस आकार के जहाज़ के निर्माण किया गया होगा। रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल के तहत संभावित ये 2.2 बिलियन डॉलर का एक प्रोजेक्ट होगा, जिनमें कई सारे भारतीय कंपनी पार्टिसिपेट करेंगे। फरवरी 2021 में Cochin Shipyard लिमिटेड ने यह रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन को हासिल किया और रिपोर्टों के मुताबिक अब Cochin Shipyard लिमिटेड के द्वारा ही इन जहाजों के निर्माण किया जाएगा। दोस्तों, फ़िलहाल रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन में जहाज़ के जिन खासियतों के बारे में जानकारी पब्लिकली अवेलेबल किया गया है, उसके मुताबिक जहाज़ का वज़न 3000 से 4000 टन के दरमियान होना चाहिए और इसका ड्रॉट 5 मीटर मतलब 16 फीट 5 इंच से कम होना चाहिए। इसमें combined diesel and gas engine का इस्तेमाल होना चाहिए और संभावित ये इंजन रॉयल्स रॉयस के एम टी थर्टी इंजन हो। दोस्तों, संभावित इसमें दो मेन इंजन के अलावा चार मैन टू मेगावाट के डीजल इंजन का इस्तेमाल किया जाए और जहाज़ के मैक्सिमम स्पीड रिक्वायरमेंट 35 नॉट मतलब 65 किलोमीटर पर आवर तक होना चाहिए। रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन के मुताबिक जहाज़ के रेंज 2800 नॉटिकल माइल मतलब 5200 किलोमीटर तक होना चाहिए, जबकि हाई स्पीड में कम से कम ये 1000 नॉटिकल माइल मतलब 1900 किलोमीटर के रेंज में ऑपरेट होने का क्षमता रखना चाहिए। इसके अलावा जहाज़ मैक्सिमम रफ्तार में कम से कम 10 दिन लगातार ट्रैवल कर सके और इसे 13 ऑफिसर और 80 सेलर्स के द्वारा ऑपरेट किया जा सके। सेंसर्स में इसमें passive detection system, fire control radar, air surveillance radar और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर में इसमें चैफ एंड डिकॉय सिस्टमों का इस्तेमाल किया जाएगा, जबकि हथियार के रूप में इसमें एक एमआर गन सिस्टम मतलब 15 किलोमीटर रेंज वाले मेन गन का इस्तेमाल किया जाएगा, जबकि इसके अलावा क्लोज इन वेपन सिस्टम, आठ surface to surface missile, air defence के लिए सरफेस टू एयर मिसाइल और शॉर्ट रेंज एयर डिफेंस के लिए very short range air defence सिस्टमों का इस्तेमाल किया जाएगा। कुल मिला के Indian Navy के लिए Cochin Shipyard लिमिटेड और Garden Reach ship building and engineering के तरफ़ से बेहतरीन जहाजों के कंस्ट्रक्शन के काम को तेज गति से आगे बढ़ाया जा रहा है और दोस्तों माना जा रहा है कि anti submarine warfare shallow water craft और नेक्स्ट जनरेशन के कॉर्बेटों के बाद Indian Navy को जल्द ही कुछ अन्य जहाजों को लेकर भी बड़े न्यूज़ मिल सकता है, जिनमें एक्सपेक्टेशन में Indian Navy के बहुत लंबे समय से पेंडिंग पड़ा हुआ प्रोजेक्ट मतलब माइन स्वीपर जहाज़ सबसे आगे है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।